तो गाइस अगर आपने हमारे martial universe season 4 के किसी भी एपिसोड को मिस कर दिया है तो एक बार चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर वहां पर चेकआउट जरूर करें, वहां पर आपको सारे एपिसोड्स के लिंक मिल जाएंगे। और गाइस मैं आपको वीडियो की स्टार्टिंग में ही बता देता हूं, यह एक नॉवेल है जिसके कारण आपको सीन मैच देखने को नहीं मिलेंगे, बट जितना ट्राई हो सके मैं उतना करूंगा। तो चलिए बिना किसी देरी के आज की वीडियो के एक्सप्लेनेशन को स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि हमने पिछले एपिसोड में देखा था, लिंग लैटियन और लिंगडोंग की फाइट हो रही थी, जिसमें लिंगडोंग काफी ज्यादा लिंग लैटियन पर भारी पड़ा था और वहां पर लिंगडोंग ने छोटे से टर्टल माउंटेन की पावर्स का यूज करते हुए एक टेक्निक परफॉर्म की थी। उस टेक्निक का नाम था ग्रेविटी टेक्निक और उस ग्रेविटी टेक्निक ने लिंग लैटियन को अपनी जगह पर ही जमा दिया था। लिंग लैटियन अपनी पूरी ताकत लगाने के बाद भी वहां से हिल नहीं पा रहा था और इस नज़ारे को देखकर लिंग लैटियन काफी ज्यादा शौक हो चुका था। और वहीं पर हमें बाकी तीन अदर लोगों को दिखाया जाता है, जिनमें से थर्ड प्रिंस भी होता है। वो अपने अपने पुल से बाहर आ चुके थे। वो लोग भी लिंग डोंग की पावर को देखकर काफी ज्यादा शौक थे और उन्हें अभी भी विश्वास नहीं हो रहा था कि लिंग डोंग इतनी आसानी से लिंग लैटियन को पकड़ सकता था। वो तीनों बंदे साथ ही साथ थर्ड प्रिंस भी जानते थे कि लिंगडोंग काफी ज्यादा पावरफुल है, क्योंकि उसने तो वांग झोंग को भी हरा दिया था। वांग झोंग पूरे ग्रेट यान डायनेस्टी में सेकंड नंबर का सबसे ज्यादा पावरफुल कल्टीवेटर था। उन लोगों ने लिंगडोंग और वांग झोंग की फाइट तो नहीं देखी थी, क्योंकि लिंगडोंग और वांग झोंग की जो फाइट हुई थी तो इतनी खतरनाक ऑरा निकला था कि आसपास की फॉर्मेशन टूट गई थी जो बाहर व्यू दिखा रही थी। उसके बाद हमें सीन शिफ्ट किया जाता है, जहां पर थर्ड प्रिंस को अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हो रहा था। तभी उनकी नजर लिंगडोंग पर पड़ती है, जो इसी कसमस में था कि वह लिंग लैटियन को जान से मारे या ना। कुछ देर सोचने के बाद जो लिंगडोंग होता है वह कहता है, चलो अब लिंग लैटियन को जान से मार ही दिया जाए, जो होगा वो देखा जाएगा। वहां पर जो लिंगडोंग होता है वह तुरंत गोल्डन पिलर को समन कर लेता है। वहां पर एक काफी बड़ा गोल्डन पिलर लिंगडोंग के हाथों में दिखाई देता है। वहां पर जो लिंगडोंग होता है वह लिंग लैटियन पर वह गोल्डन पिलर अपनी पूरी ताकत लगाकर मारता है। वहां पर जो लिंग लैटियन होता है वह लिंगडोंग के इतने ज्यादा खतरनाक अटैक को देखकर वह तुरंत वहां से हटने की कोशिश करने लगता है। लिंग लैटियन जानता था कि अगर वह इस बंधन से छूटने में कामयाब हो गया तो आसानी से वह लिंगडोंग के इस अटैक को खत्म कर सकता था, लेकिन वह इस समय ग्रेविटी टेक्निक के पूरे कब्जे में था। अगर लिंगडोंग का यह अटैक उससे आकर टकरा जाता है तो उसकी मृत्यु पक्की हो जाएगी। वहां पर तभी लिंग लैटियन की आंखों में अजीब सी काली रोशनी भरने लगती है। वह काली रोशनी पूरी लिंग लैटियन की बॉडी में समाने लगती है, जिससे उसकी पावर अचानक से बढ़ने लगती है। यह काली रोशनी उस अजीब सी डरावनी शक्ति जो लिंग लैटियन की बॉडी में रहती थी उसने लिंगलैटियन को यह टेक्निक तुर्क के पत्ते के हिसाब से दिया था। वहाँ पर लिंगलैटियन तुरंत इस टेक्निक का यूज़ कर देता है। तुरंत जो लिंगलैटियन होता है, वह हिलने में कामयाब होने लगता है। उसकी पूरी बॉडी से एक अजीब सा पेन उठने लगता है। लिंगलैटियन ज़ोर से चिल्लाता है और पूरा एकदम तुरंत ग्रेविटी टेक्निक से वहाँ से साइड हट जाता है और पूरी अपनी ताकत लगाकर लिंगडोंग के अटैक को डिस्ट्रॉय कर देता है, जिससे लिंगडोंग का वह गोल्डन पीरियड चुकना चुकना हो जाता है। लेकिन लिंगलैटियन ने जब इस अजीब सी डरावनी शक्ति का उपयोग किया था तो वो काफ़ी ज़्यादा घायल हो चुका था। उसके पूरे मुँह से खून निकल रहा था और वह इस समय उठने की हालत में भी नहीं था। वहाँ पर लिंगडोंग बोलता है, ये मेरे पास बहुत ही बढ़िया मौका है। वहाँ पर जो लिंगडोंग था, वह हेवनली नाइन फिंगर का यूज़ करने वाला था और तुरंत वह उस टेक्निक को परफॉर्म भी करने लगता है। पर अचानक से लिंगडोंग देखता है कि लिंगलैटियन की बॉडी में एक काली रोशनी आकर समा गई है। तभी अचानक से लिंगडोंग के माइंड में आवाज़ आती है और ये आवाज़ और किसी की नहीं बल्कि मिस्टर डाउ की थी। मिस्टर डाउ अब लिंगडोंग के पास वापस आ गए थे। मिस्टर डाउ लिंगडोंग से बोलते हैं, लिंगडोंग रुक जाओ, वो डरावनी शक्ति लिंगलैटियन की बॉडी में वापस आ चुकी है, तुम इसे इस टाइम नहीं मार सकते। मिस्टर डाउ की बात सुनकर वहाँ पर जो लिंगडोंग होता है, वह इस नाइन हेवनली फिंगर टेक्निक का यूज़ नहीं करता और तुरंत पीछे हट जाता है और वह लिंगलैटियन की तरफ़ देखता है। लिंगलैटियन का घाव धीरे धीरे बढ़ने लगा था और वह फिर से खड़ा हो जाता है। लिंगलैटियन फिर से वहाँ से चुपचाप अपने पॉन्ड की तरफ़ चला जाता है। वहाँ पर मिस्टर डाउ से लिंगडोंग पूछता है, आखिर क्या हुआ मिस्टर डाउ? आपको पता चला कि लिंगलैटियन की बॉडी में आखिर कौन सी आत्मा रह रही है और वह कौन है? मिस्टर डाउ लिंगडोंग से बोलते हैं हाँ मैं उसके बारे में जान चुका हूँ, वह एक युवान स्पिरिट है, लेकिन तुम चिंता मत करो, वह पिछले जन्म में मेरे जितनी पावरफुल या मेरे आसपास भी की भी नहीं थी। जब मेरा पॉन्ड के अंदर उसका सामना हुआ तो मैंने उसको बहुत ही बुरी तरह से पीट दिया और वो डरकर वहाँ से भाग गई। वहाँ पर मिस्टर डाउ की बात सुनकर लिंगडोंग काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाता है। वहाँ पर मिस्टर डाउ बताते हैं, यह एक युवान स्पिरिट है, इसके पास भी काफ़ी ज़्यादा पिछले जन्म में जैसे टैलेंट था। गाइस, युवान स्पिरिट एक प्रकार की कल्टीवेटर्स की सोल होती है। मान लीजिए एक कल्टीवेटर काफ़ी ज़्यादा पावरफुल हो चुका है, उसकी कल्टीवेशन बहुत ही ज़्यादा पावरफुल, एक सुपर सेक्ट से भी ज़्यादा पावर तक वो पहुँच चुका है, तो वहाँ पर कल्टीवेटर अपनी आत्मा को युवान स्पिरिट में बदल देता है और उसकी आत्मा अब भविष्य के लिए बहुत ही ज़्यादा सुरक्षित हो गई है। मतलब अगर वो कल्टीवेटर अपने ही लेवल के कल्टीवेटर से मारा जाता है तो उसकी आत्मा मरेगी नहीं, बल्कि वह एक युवान स्पिरिट में बदल जाएगी और तुरंत कहीं भाग जाएगी जब तक उस युवान स्पिरिट को नष्ट ना किया जाए।
जब तक उस कल्टीवेटर की युआन स्पिरिट को नष्ट न किया जाए, तब तक वो कल्टीवेटर मरेगा नहीं, बल्कि वो अपने न्यू होस्ट का इंतज़ार करेगा, जिसकी बॉडी में वह चला जाए। मिस्टर डाउ लिंगडोंग को बताते हैं, तुम जानते हो वो अंदर इस सेक्रेट पॉइंट की क्या करना चाहता था? वो अंदर जो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल बीस्ट की बॉडी है ना, उसका स्केल पड़ा हुआ था, उसका स्केल काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। गाइस, उस बीस्ट की हड्डी आप समझ सकते हैं, उस बीस्ट की हड्डी को वो ले जाकर उसको एक काफ़ी खतरनाक हथियार के रूप में इस्तेमाल करके लिंग लैटियन को प्रदान करने वाला था। और साथ ही साथ वह उस बीस्ट की हड्डी के रिफाइन करके उसके जीन को निकालकर लिंग लैटियन में डालने वाला था ताकि वह उसके फ़िज़िकल स्ट्रेंथ को काफ़ी ज़्यादा बढ़ा सके। वहाँ पर लिंगडोंग यह बात सुनकर काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाता है। वहाँ पर मिस्टर डाउ कहते हैं, लेकिन वह मेरे रहते हुए ऐसा नहीं कर पाया। मैंने उसे इतनी बुरी तरह से पीट दिया कि उसे अपनी जान बचाकर वहाँ से भागना पड़ा। और मैंने उस पावरफुल बिस्ट के उस स्केल को हासिल कर लिया। जब तुम इस सेक्रेट पुल से बाहर अपने कमरे में चलोगे तो मैं तुम्हें वो हड्डी दे दूँगा, जिससे तुम अपनी पावर्स को बढ़ा सकते हो। वहाँ पर लिंगडोंग हमें सीरी लाता है। वहाँ पर लिंगडोंग मिस्टर डाउ से पूछता है अच्छा आपने अंदर चेक किया कि वह किस प्रकार की बिस्ट की बॉडी थी? वहाँ पर मिस्टर डाउ कहते हैं हाँ। वह एक एंशियंट हेवनली डीमन क्रोकोडाइल था। उसकी पावर काफ़ी ज़्यादा थी। उसकी पावर का तुम इसी बात से अंदाज़ा लगा सकते हो ना कि अगर वह चाहे तो अपने एक ही अटैक से निर्वाणा स्टेज के ऊपर के कल्टीवेटर को चींटी की तरह मसल सकता था। लिंगडोंग मिस्टर डाउ की बातों को सुनकर काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाता है। वहाँ पर मिस्टर डाउ लिंगडोंग से कहते हैं, मैंने जियावियान को नीचे भेज दिया है। जियावियान नीचे आसपास की पॉइंट की एनर्जी को एब्जॉर्ब कर रहा है और साथ ही साथ वो अपने लेवल्स को ब्रेक थ्रू करने भी वाला है और जल्दी शायद उसका भी ब्रेक थ्रू हो जाए, जिससे उसका भी लेवल अप हो सकता है। उसके बाद मिस्टर डाउ लिंगडोंग की बॉडी में चले जाते हैं और कहते हैं, अब जल्दी से जल्दी इस पुल की एनर्जी को एब्जॉर्ब करो। अब तुम्हारे पास लिंग लैटियन की पुल की भी एनर्जी लगता आ गई और साथ ही साथ तुम्हारे पुल की भी एनर्जी है। तुम्हारे पुल में तो दोगुनी एनर्जी आ चुकी है। अब जल्दी से इस पुल की एनर्जी को एब्जॉर्ब करो। वहाँ पर लिंगडोंग तुरंत मिस्टर डाउ की बात सुन लेता है तुरंत वहाँ पर कल्टीवेशन की मुद्रा में बैठकर आसपास की एनर्जी को एब्जॉर्ब करने लगता है। उसके बाद हमें यहाँ से सीन शिफ्ट किया जाता है लिंग लैटियन की तरफ़, जो अपने पुल में एकदम बहुत ही ज़्यादा गुस्से से बैठा हुआ था। उसके सर पर एकदम खून सवार था, लेकिन वो अपने भावनाओं को किसी तरह रोका हुआ था। क्योंकि उसके अंदर की डरावनी शक्ति ने उसे आदेश दिया था कि वह इस टाइम लिंगडोंग पर अटैक ना करे और अगर वह ऐसा करता है तो उसे इसका परिणाम भुगतना पड़ेगा। इसीलिए लिंगलैटियन अपनी पॉन्ड में एकदम दांत पीस कर बैठा हुआ था और वो मन ही मन सोच रहा था, लिंगलॉन मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं। उसे अभी भी विश्वास नहीं हो रहा था कि लिंगडोंग ने उसके पुल की सारी एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लिया है और अपने पुल में डाल दिया है और मजे से उसकी सारी अब एनर्जी को अपनी बॉडी में ले रहा है। वह मन ही मन गुस्से से लिंगडोंग की तरफ देख रहा था। वहां पर वो सोच रहा था कि किसी तरह मुझे लिंगडोंग को मारने का मौका मिल जाए। वो अपने भावनाओं को किसी तरह से शांत करके बैठा हुआ था। वहां पर लिंगलैटियन तुरंत अपने अंदर की डरावनी शक्ति से पूछता है, मास्टर क्या हुआ, आपकी हालत कुछ अजीब सी मुझे क्यों लग रही है? वहां पर वो डरावनी शक्ति बोलती है, मैं नीचे से उस एंशिएंट बीस्ट की बॉडी से वह हेवनली स्केल नहीं ला पाया। वहां पर लिंगलैटियन ये बात सुनकर और भी ज्यादा थोड़ा सा गुस्सा हो जाता है और पर वो अपने गुस्से को उस अजीब सी डरावनी शक्ति को नहीं दिखाता और कहता है, मास्टर ये कैसे हो सकता है, अंदर कुछ गड़बड़ हुई थी क्या? वहां पर वो अजीब सी डरावनी शक्ति लिंगलैटियन को बताती है, हाँ लिंगडोंग के पास भी एक मेरे तरह ही स्पिरिट है और वो भी लिंगडोंग की बॉडी में रहती है। लिंगलैटियन ये बात सुनकर काफी ज्यादा शौक हो जाता है और कहता है, क्या लिंगडोंग के पास भी एक स्पिरिट है? वहां पर वो डरावनी शक्ति लिंग लैटियन को बताती है कि लिंगडोंग की बॉडी में जो स्पिरिट है और मेरा सामना पुल के तल में हुआ था, मैं उसका सामना नहीं कर पा रहा था। लिंगडोंग की बॉडी में जो स्पिरिट है वो काफी ज्यादा पावरफुल हो चुकी है, मुझे भी अपनी पावर बढ़ाने की जरूरत है वरना मैं उसका सामना नहीं कर पाऊंगा। बस मुझे थोड़ी सी और अपनी पावर बढ़ाने की जरूरत है, उसके बाद मैं उस स्पिरिट को देख लूंगा। वहां पर लिंग लैटियन तो एकदम शौक में था क्योंकि उसके हाथ से आज सारा चीज चला गया था और वह कुछ भी नहीं कर पा रहा था। वहां पर लिंगलैटियन मास्टर से पूछता है, मास्टर क्या हमें फिर लिंगडोंग पर अटैक करना चाहिए? वहां पर फिर वो डरावनी शक्ति लिंगलैटियन को डांटते हुए बोलती है, तुम पागल तो नहीं हो चुके हो, चुपचाप शांति से रहो, तुम्हें अपनी पावर बढ़ाने की जल्दी है ना, अभी हम लिंगडोंग का सामना नहीं कर सकते तो चुपचाप यहाँ पर बैठे रहो। वहां पर लिंगलैटियन गुस्से से एकदम वहीं पर बैठ जाता है। वहां पर वो डरावनी शक्ति लिंगलैटियन को बताती है, अरे तुम चिंता मत करो, तुम्हारी पावर्स को मैं बहुत ही ज्यादा जल्दी से निर्वाणा स्टेज तक पहुंचा दूंगा। जब वार ऑफ हंड्रेड डायनेस्टी का कंपटीशन स्टार्ट होगा तो तुम लोग को एक प्राचीन दुनिया में भेजा जाएगा जहां पर तुम लोग को निर्वाणा स्टेज तक पहुंचना होगा। लेकिन तुम इसकी चिंता मत करना, मैं उस प्राचीन दुनिया में एक जगह जानता हूं जहां पर बहुत सारे रियल ट्रीजर पड़े हुए हैं। मैं डायरेक्ट तुम्हें वहां पर ले जाऊंगा, वहां पर तुम उस ट्रीजर का उपयोग करते हुए बहुत ही जल्दी निर्वाणा स्टेज तक पहुंच सकते हो और अपनी पावर्स को काफी ज्यादा हाई कर सकते हो। तब तुम लिंगडोंग को बहुत ही आसानी से मार सकते हो। उस समय का हम फायदा उठाएंगे। वहां पर लिंगलैटियन यह बात सुनकर उसके चेहरे पर थोड़ी सी मुस्कान आ जाती है, पर फिर वह लिंगडोंग की तरफ देखता है और फिर भी उसके चेहरे पर बहुत ही ज्यादा अजीब से भाव आ जाते हैं क्योंकि आज लिंगडोंग ने उसे बहुत ही बुरी तरह से हराया था, उसका सारा चीज लूट लिया था। वहीं पर थर्ड प्रिंस और बाकी दो लोग लिंग लैटियन की हालत को देखकर एकदम मनी मन हंस रहे थे और वो लोग मन ही मन कहते हैं, लालच बुरी बला है, आज देख भी लिया। उसके बाद वो लोग भी अपनी पुल की पावर्स को एब्जॉर्ब करने लगते हैं और दस दिन ऐसे ही बीत जाते हैं। दस दिन के बाद सारे लोग अपनी अपनी पुल की पूरी एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। अब ये पुल को खुलने का टाइम हो चुका था। अब यहाँ पर ये सारे कॉन्टेस्टेंट इस पुल से निकल जाएंगे। अब ये पुल दोबारा बीस साल तक बाद ही खुलेगा, क्योंकि इस पूरे पुल को फिर से रिचार्ज होने में बीस साल का टाइम लगता है। उसके बाद लिंग लैटियन, लिंगडोंग, थर्ड प्रिंस, डूयून और एक और बंदा, वो सारे लोग बाहर निकल जाते हैं। वहां पर लिंग लैटियन एक भी पल नहीं रुकता और तुरंत पुल से बाहर फिर से महल में टेलीपोर्ट कर जाता है। वहां पर सारे लोग लिंग लैटियन की हालत को देखकर मन ही मन जोर जोर से हंसने लगते हैं। उसके बाद फिर लिंगडोंग और सारे लोग महल में टेलीपोर्ट करते हैं। वहां पर महल के अंदर किंग मोजेटियन और एल्डर लिन फैम जो पैट्रियास थे लिन फैमिली के, वो सारे लोग का निरीक्षण करते हैं। वहां पर जो किंग मोजेटियन होते हैं वो लिंग लैटियन को देखते हैं और वो काफी ज्यादा शौक हो जाते हैं, क्योंकि लिंग लैटियन की बॉडी से सेक्रेड स्पिरिट पॉन्ड का ऑरा महसूस ही नहीं हो रहा था। इसका केवल एक ही मतलब था कि लिंग लैटियन ने पॉन्ड के अंदर से सेक्रेड स्पिरिट ऑरा एब्जॉर्ब नहीं किया था या किसी ने छीन लिया था। तभी उसकी नजर लिंग डोंग पर पड़ती है। किंग मोजिटियन काफी ज्यादा शौक हो जाते हैं क्योंकि लिंग डोंग की बॉडी से दोगुनी बहुत ही ज्यादा पावरफुल सेक्रेड स्पिरिट का ऑरा फील हो रहा था और वो समझ जाते हैं कि लिंगडोंग और लिंगलैटियन के बीच में कुछ ना कुछ हुआ था, जिसमें लिंगडोंग जीत चुका था और लिंगलैटियन हार चुका था। फिर वह चिंता में थर्ड प्रिंस की तरफ देखते हैं। थर्ड प्रिंस की बॉडी से एकदम नॉर्मल ऑरा महसूस हो रहा था, मतलब उसने पुल की एनर्जी को बराबर एब्जॉर्ब किया था। और वो सारे लोग की तरफ देखते हैं और किंग मोजिटियन तुरंत समझ जाते हैं कि लिंगलैटियन और लिंगडोंग में आपस में कुछ ना कुछ जरूर हुआ था। वहां पर लिन फैमिली के पैट्रियाच लिन फैम भी लिंग लैटियन की बॉडी से एकदम सेक्रेड स्पिरिट पुल का ऑरा महसूस नहीं कर पा रहे थे और वह लिंगडोंग की तरफ देखते हैं। लिंगडोंग डबल उसकी बॉडी से ऑरा आ रहा था। इस नज़ारे को देखकर पैट्रियाच भी काफी ज्यादा शौक थे क्योंकि वह जानते थे कि लिंग लैटियन कितना ज्यादा पावरफुल था, पर फिर भी वह लिंगडोंग के सामने नहीं टिक पाया था। यहाँ पर पैट्रियाच अब कुछ कर भी नहीं सकते थे क्योंकि लिंगलैटियन और लिंगडोंग आपस में बहुत ही ज्यादा जलते थे और लड़ते भी थे। अगर पैट्रियाच इंटरफेयर करते तो यह किसी एक का साइड लेना हो सकता था।
इसलिए वहाँ पर पैट्रियार्क भी कुछ नहीं बोलते हैं। वहाँ पर जो लिंगलैटियन होता है, वह लिंगडोंग को गुस्से में देखता है और कहता है, मैं तुम्हें देख लूँगा। और यह बात बोलकर वहाँ पर लिंगलैटियन चला जाता है। और वहाँ पर लिंगडोंग कुछ देर बात करने के बाद उन सबसे मिलकर वहाँ से फिर से अपने कमरे में चला जाता है। लिंगडोंग जाकर अपने बेड पर बैठता है। तभी वहाँ पर मिस्टर डाउ लिंगडोंग के पास आ जाते हैं और वहाँ पर तभी जियावियान भी लिंगडोंग के पास आ जाता है। लिंगडोंग की नज़र जियावियान पर पड़ती है, जिसकी बॉडी से सुनहरी चमक निकल रही थी और उसकी बॉडी में अचानक से एक फायर फाइथन टाइगर नहीं और उसकी पूंछ पर एक अजीब सी आकृति बन चुकी थी जो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल लग रही थी। वहाँ पर लिंगडोंग तुरंत जियावियान की पूंछ की तरफ़ देखता है और यह समझ जाता है कि जियावियान का लेवल अब ब्रेक थ्रू कभी भी हो सकता है। बस उसे थोड़ी सी टाइम और थोड़ी सी एनर्जी की ज़रूरत है और वह इतना ज़्यादा पावरफुल हो जाएगा कि वह निर्वाणा स्टेज के कल्टीवेटर से आसानी से फाइट कर सकता है। वहाँ पर लिंगडोंग जियावियान को ब्रेक थ्रू करता हुआ देखकर काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है। वहाँ पर मिस्टर डाउ भी जियावियान को देखकर लिंगडोंग को बताते हैं कि यह जल्दी अब ब्रेक थ्रू कर जाएगा। शायद जब हम उस वार ऑफ़ हंड्रेड डायनेस्टी में जाएँगे उस प्राचीन दुनिया में ना तो वहाँ पर कुछ ट्रीजर्स मिल सकते हैं जिससे जियावियान का लेवल ब्रेक थ्रू हो सकता है। वहाँ पर मिस्टर डाउ जियावियान की तरफ़ देखते हुए बोलते हैं, ये शेर तुम्हारा पीछा करते करते एक बहुत ही ज़्यादा पावरफुल जानवर में बदल जाएगा। वहाँ पर लिंगडोंग जियावियान की तरफ़ देखते हैं। लिंगडोंग ने कभी भी जियावियान को एक पालतू जानवर की तरफ़ नहीं देखा था। वह उसे हमेशा अपने एक अच्छे दोस्त की तरफ़ देखता था। वहाँ पर जो जियावियान होता है, वह तुरंत लिंगडोंग के पास आकर उसे चाटने लगता है। उसके बाद लिंगडोंग उसे अपने पास रख लेता है। मिस्टर डाउ जियावियान को बताते हैं, लिंगडोंग अब तुम्हारे पास टाइम नहीं है, वार ऑफ़ हंड्रेड डायनेस्टी शुरू होने वाला है। इसमें केवल दस ही दिन बचे हुए हैं। तुम जान रहे हो ना, वार ऑफ़ हंड्रेड डायनेस्टी में पूरे कॉन्टिनेंट के सबसे ज़्यादा पावरफुल कंट्रीज़ के लोग आएँगे। तुम्हें पता ही होगा कि ग्रेट यान डायनेस्टी उन सभी कंट्रीज़ के मुकाबले कितनी ज़्यादा पीछे है। अगर टॉप हंड्रेड में भी रखा जाए ना, तभी भी ग्रेट यान डायनेस्टी उसमें शायद ही आ पाएगी। वहाँ पर लिंगडोंग कहता है हाँ मैं जानता हूँ। वहाँ पर मिस्टर डाउ बताते हैं, लिंगडोंग तुम्हें ये बात भी ध्यान रखना चाहिए। पावरफुल कंट्रीज़ के पास पावरफुल रिसोर्सेज भी होंगे, जिसके कारण उनके जितनी भी प्रतिभाएँ होंगी, उनका ग्रोथ काफ़ी स्पीड के साथ हुआ होगा। मैं तुम्हें एक राय बताता हूँ कि जब तुम वार ऑफ़ हंड्रेड डायनेस्टी में पार्टिसिपेट करोगे ना, और जब उस प्राचीन दुनिया में एंटर करोगे जहाँ पर तुम्हें निर्वाणा स्टेज तक पहुँचना होगा, तुम्हें एक बात पर फोकस करना होगा। प्राचीन दुनिया के बजाने के बाद तुम्हें सबसे ज़्यादा लो प्रोफ़ाइल लाना होगा। तुम्हें वहाँ पर जो भी ट्रीजर्स मिलेंगे, पहले उनका आत्मसात करके निर्वाणा स्टेज तक पहुँचने की कोशिश करना। जब तक तुम निर्वाणा स्टेज तक पहुँच मत जाना ना, एक भी ट्रीजर अपने पास मत रखना, जिससे दूसरे लोगों का ध्यान आकर्षित हो। वहाँ पर लिंगडोंग मास्टर डाउ की बात सुनकर हमें सीर लेता और कहता है, ठीक है मिस्टर डाउ।
और गाइस आज की वीडियो की एक्सप्लेनेशन को यहीं पर एंड कर देते हैं। Next episode.